इधर बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको numerical solution of ordinary differential equation complete playlist मिल जाएगा। Welcome to video number ten, जहाँ पे अपन एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं, that is Milne's predictor corrector method. और यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसके वर्किंग रूल को अच्छे से समझेंगे और साथ में एक बहुत ही बढ़िया प्रॉब्लम को लेकर सॉल्व करेंगे। एंड I am sure कि अगर आप इस वीडियो को आखिरी तक देखते हैं तो आपको इस टॉपिक में कोई भी डिफिकल्टी नहीं होगा, ओके, क्योंकि इसके रिगार्डिंग जितने भी पॉइंट्स हैं मैं सबको आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। तो let us start. Consider the ordinary differential equation that is dy upon dx equals to f of x comma y with initial condition that is at x equals to x naught y equals to y naught. आपको यहाँ पे हमेशा दो चीज़ दी रहेगी, एक तो आपको फंक्शन दे रहेगा x और y का, और दूसरा आपको क्या दे रहेगा यहाँ पे इनिशियल कंडीशन दी रहेगी that is at x equals to x naught y will be y naught. आपको ये दो चीज़ दी रहेगी और आपको क्या निकालना है, y निकालना है एट xn। एक बात जो आपको ध्यान रखना है वो है Milne's Predictor Corrector Method में यहाँ पे n की जो वैल्यू होनी चाहिए वो एटलीस्ट फोर होना चाहिए, ओके, एटलीस्ट फोर होना चाहिए। मतलब आपके पास वहाँ पे क्वेश्चन में x naught, x one, x two, x three या तो आपको वहाँ पे दी रहेगी या तो आपको उसके करस्पॉन्डिंग y की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। देखो ये तो इनिशियल कंडीशन है, ये तो आपको दी रहेगी, लेकिन x one, x two, x three के करस्पॉन्डिंग अगर आपको y की वैल्यू दी हुई है तो अच्छी बात है, अदरवाइज हमको y की वैल्यू निकालनी पड़ेगी by the help of some other method, जैसे कि अपने पास Picard's Method है, Euler's Method है, Taylor's Series Method है, मॉडिफाइड Euler's Method है और Runge-Kutta Method है। ओके, ये सभी मेथड में से कोई भी आप एक मेथड को यूज करिए और आप x one, x two, x three पे y की वैल्यूज को आप निकालिए। ओके, तो यहाँ पे क्या है, find y at x one, y at x two, y at x three using any one of the following methods. यहाँ पे आपको सभी मेथड्स के नाम यहाँ पे दिख रहे होंगे। ओके, अब आपको मान लो क्वेश्चन में x one, x two, x three पे y की वैल्यू दी हुई है। ओके, अगर आपको इन सभी x के वैल्यूज पे y की वैल्यू दी हुई है तो आपको ये तो ऑलरेडी दे चुका है, आपको ये चीज निकालनी नहीं पड़ेगी। ओके, या फिर आपको ये भी हो सकता है कि आपको कोई स्पेसिफिक मेथड का मेंशन कर दे, यूजिंग Picard's Method आपको x one, x two, x three पे y की वैल्यू को निकालनी है। उसके बाद हम Milne's Predictor Corrector Method से हम क्या निकालेंगे, y की वैल्यू निकालेंगे एट एक्स फोर। ओके, इस टाइप से जो आपको क्वेश्चन में आ सकता है। जिस तरीके से हम एक्स फोर पे y की वैल्यू निकाल रहे हैं उसी तरीके से अपन एक्स फाइव या एक्स सिक्स या एक्स सेवन पे भी अपन y की वैल्यू को निकाल सकते हैं। ओके, सो आगे बढ़ते हैं। तो हमारे पास x naught, x one, x two, x three पे y naught, y one, y two, y three की वैल्यू अब आ चुकी है लेट सपोज। तो हम क्या करेंगे, फंक्शन की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। ओके, दैट इज आपको फंक्शन क्या दिया हुआ है यहाँ पे, एक्स कॉमा वाई दिया है। ओके, तो करना क्या होगा, अगर आपको एफ जीरो निकालना है तो x और y की जगह अपन क्या पुट करेंगे, x नॉट और वाई नॉट की वैल्यू पुट करेंगे फंक्शन पे और देखेंगे कि एफ जीरो की वैल्यू क्या दी है। इन द सेम वे हम क्या निकालेंगे, एफ वन निकालेंगे, दैट इज फंक्शन पे हम x1 और y1 की वैल्यू पुट करेंगे तो मुझे क्या मिलेगा, f1 की वैल्यू मिल जाएगी। वैसे ही x2 और y2 वैल्यू अपन पुट करेंगे फंक्शन में तो, तो मुझे क्या मिलेगा, f2 मिल जाएगा। वैसे हम क्या करेंगे, x3 और y3 वैल्यू जब पुट करेंगे फंक्शन में तो मुझे क्या मिलेगा, f3 मिल जाएगा। उसके बाद हमको करना क्या है, मिलनेस प्रेडिक्टर मेथड को अप्लाई करना है। सो, इसका फॉर्मूला जो है वो है y4 निकालने का, that is y naught plus four into h upon three into two into f one minus f two plus two into f three. Okay, यहाँ से हम क्या करेंगे, एफ फोर वाई फोर निकालेंगे। यहाँ से वाई फोर निकालने के बाद हम क्या करेंगे, एफ फोर निकालेंगे, दैट इज फंक्शन की value at x equals to x four and y equals to y four. Okay, तो वाई फोर निकालने के बाद हम क्या किए, एफ फोर निकाल दिए। अब हम क्या करेंगे, मिलनेस करेक्टर मेथड को अप्लाई करेंगे। उसका फॉर्मूला क्या होता है, y four equals to y two plus h upon three into f two plus four into f three plus f four. Okay, अब यहाँ से हम क्या किए, वाई फोर की वैल्यू निकाल ली है। ओके, अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ये इंपॉर्टेंट चीज है। An improved value of f four is then computed. हम इसका क्या करेंगे, एफ फोर को निकालेंगे and again Milne's corrector method is applied to get a still better value of y four. Okay, y four की बेटर वैल्यू के लिए हम क्या करेंगे, इसको हम कंप्यूट करेंगे। We repeat this step until, until y four remains unchanged. जैसे हम इटरेशन करते हैं, चेक करते हैं कि y की वैल्यू कब मैच कर रही है, up to two decimal places, up to three decimal places, up to four decimal places. उसी तरीके से हम क्या करेंगे, मिलनेस करेक्टर मेथड को बार बार अप्लाई करेंगे ताकि मेरी y की वैल्यू क्या है आपस में मैच करे। अब मान लो आपको y four की वैल्यू मिल चुकी, तो मुझे अब करना क्या, y five की वैल्यू निकालनी है। तो y five वैल्यू निकालने के लिए हमको करना क्या होगा, यस, यहाँ पर देखो जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, मिलनेस प्रेडिक्टर मेथड में हम आएंगे, यहाँ पे लिखेंगे वाई फाइव और जितने भी सबस्क्रिप्ट आपको दिख रहे हैं उसमें हम एक वैल्यू इंक्रीमेंट करेंगे। दैट इज यहाँ पे अगर वाई फाइव आएगा तो यहाँ पे क्या आएगा, वाई वन आएगा plus four h upon three two f two minus f three plus two into f four. Okay, फिर यहाँ पे अपन एफ फाइव की वैल्यू निकाल लेंगे। फिर मिलनेस करेक्टर मेथड को अपन जब अप्लाई करेंगे तो अगेन जितने भी सबस्क्रिप्ट आपको यहाँ पे दिख रहे हैं वहां पे हम क्या करेंगे, वन से अपन इंक्रीमेंट कर लेंगे। That is y five equals to y three plus h upon three into f three plus four into f four plus f five हो जाएगा। Okay, in the same way अगर आपको क्या चाहिए, वाई सिक्स की वैल्यू चाहिए, तो आप क्या करिए, इंक्रीमेंट करिए दो से, तो ये अपना वाई सिक्स हो जाएगा, वाई टू, यहाँ पे एफ थ्री, यहाँ पे एफ फोर, यहाँ पे एफ फाइव। ओके, सब जगह पे मुझे करना क्या है, टू टू इंक्रीमेंट करना है। वैसे यहाँ पे मुझे क्या मिल जाएगा, एफ सिक्स मिल जाएगा। फिर यहाँ पे मिलनेस करेक्टर मेथड अपन जब अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, y six निकालेंगे तो यहाँ पे y four plus h upon three into f four plus four into f five plus f six. इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, y की सब वैल्यू को निकाल सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम को लेके सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन क्या बोलता है, using Runge Kutta method of fourth order find y for x equal to 0.1, 0.2, 0.3. Given that dy upon dx equals to xy plus y square, ये हमारा क्या फंक्शन हो जाएगा और यहाँ पे अपने क्या दिया, इनिशियल कंडीशन दी हुई, that is at x equals to 0, y equals to 1. Okay, continue the solution at x equal to 0.4 using Milne's method. हमको पहले Runge-Kutta method of fourth order को अप्लाई करते हुए y की वैल्यूज निकालनी है at x equal to 0.1, 0.2, 0.3. Let's suppose ये क्या है, x1 है, ये अपना x2 है, ये अपना x3 है। तो y1 निकालना है at x equals to x1, y2 निकालना है at x equals to x2 and y3 निकालना है at x equals to x3. फिर हम क्या करेंगे, x equals to x4 that is 0.4 पे हम क्या करेंगे, y4 की वैल्यू निकालेंगे, है ना। तो ये अपना टेक्निक होगा by using Milne's predictor corrector method. तो रुंगे कुत्ता मेथड को हमने प्रीवियस वीडियो में डिटेल में समझा हुआ है, दैट इज फोर्थ ऑर्डर के प्रॉब्लम को लेकर वहां पर सॉल्व किया था। लेकिन यहाँ पे हम क्या करेंगे, मैं x equal to 0.1 पे आपको y का जो तरीका है निकालने का वो आपको बताऊंगा, बाकी ये दो को अपन स्किप करेंगे, सिर्फ और सिर्फ आगे बढ़ेंगे ताकि मैं मेनली ये दिखा सकूं कि Milne's Predictor Corrector Method को अपन कैसे अप्लाई करेंगे फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन। अब आप एक चीज ध्यान रखना, यहाँ पे आपको x के वेरियस वैल्यू दी हुई है, दैट इज x की इनिशियल वैल्यू कितनी है, 0 है, फिर x की वैल्यू क्या है, 0.1 है, फिर x के अगली वैल्यू क्या है, 0.2 है, फिर x के अगली वैल्यू क्या है, 0.3 है। आप देख सकते हो कि जो विड्थ ऑफ डिफरेंसिंग है या फिर आप जो बोल सकते हैं इंटरवल साइज है, वो कितने का है, 0.1 का है। जो डिफरेंस है वो कितने का है अपने यहाँ पे, यस 0.1 का है। तो हम क्या बोलेंगे यहाँ पे, h की वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगी, दैट इज 0.1। ओके, और साथ में हमको यहाँ पे क्वेश्चन क्या क्या दिया, that is function x comma y equals to x y plus y square. X naught की वैल्यू यहाँ पे क्या है, 0 है, और वाई नॉट की वैल्यू यहाँ पे क्या है, 1 है। Okay, from this initial condition. Now हमको पहले करना क्या होगा, y की वैल्यू निकालनी, that is at x equals to 0.1। So to find y at x equal to 0.1 using fourth order Runge-Kutta method, first we need to find k1, k2, k3, k4. जितने फंक्शन वैल्यूज उसको अपन निकालेंगे, फिर लास्ट में क्या निकालते, k निकालेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, y नॉट में हम k की जो वैल्यूज अपन जब ऐड करेंगे तो मुझे क्या मिलेगा, y1 मिलेगा, that is at x equal to 0.1 y की वैल्यू मुझे मिल जाएगी फाइनली। ओके, तो ये जो अपना यहाँ पे टेक्निक रहेगा। तो k1 की वैल्यू क्या होती है, that is h into f of x naught comma y naught. Function क्या है, X y plus y square. H की वैल्यू यहाँ पे क्या है, 0.1 है, तो 0.1 into f of x naught की value that is 0, y naught की वैल्यू that is 1, तो यहाँ पे 0 1 रखें। अब फंक्शन, ओके, फंक्शन पे x की वैल्यू 0 और y की वैल्यू जब 1 पुट करेंगे और उसको अपन जब फिर 0.1 से मल्टीप्लाई करेंगे, आपको k1 की वैल्यू क्या मिलेगी, दैट इज 0.1, फाइन। उसी तरीके से अपन जब k2 निकालेंगे, जिसका फॉर्मूला क्या होगा, h into f of x naught plus h upon two comma y naught plus k one upon two. अब यहाँ पे h naught की वैल्यू यहाँ पे क्या है, 0.1 है, ओके, यहाँ पे x naught plus h upon two, x naught that is 0, h upon two that is इसका अपॉन 2 करेंगे तो क्या मिलेगा मुझे यहाँ पे 0.05 मिल जाएगा, comma y naught plus k one upon two, k one की जो वैल्यू हुई उसको अपन अपॉन 2 करेंगे, फिर हम क्या करेंगे उसको y naught that is 1 से अपन ऐड करेंगे तो वो क्या मिलेगा, यस that is 1.05। अब x और y की वैल्यू को अपन जब इस फंक्शन पुट करेंगे तो आपको के टू वैल्यू क्या मिल जाएगा, दैट इज 0.1155। ओके ठीक है, अगेन अपन क्या करेंगे, के थ्री वैल्यू निकालेंगे, that is h into f of x naught plus h upon two comma y naught plus k two upon two. देखो दोनों सेम है कि नहीं, तो यहाँ पे दोनों सेम हो जाएगा, बट यहाँ पे के वन था, यहाँ पे क्या है अपना के टू है, तो इसको आप सेम मत उतार देना। ओके, तो h that is 0.1 into f of 0.05 comma y naught plus k two upon two, ठीक, k two upon two plus y naught that is 1, क्या मिलेगा हमको, क्या मिलेगा हमको यहाँ पे 1.0577। ओके, अब x और y की वैल्यू को अपन जब फंक्शन पुट करेंगे, फिर अपन जब 0.1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको के थ्री की वैल्यू क्या मिलेगी, दैट इज 0.1172। फिर के फोर निकालेंगे, h into f of x naught plus h comma y naught plus k three, h की value that is 0.1, f of x naught plus h, x naught plus h that is 0.1 comma y naught plus k three, y naught plus k three, क्या मिलेगा मुझे यहाँ पे 1.1172। अब x और y की वैल्यू अपन जब फंक्शन पुट करेंगे, फिर अपन जब 0.1 से मल्टीप्लाई करेंगे, you will get k four equals to 0.1360। Okay, up to 4 decimal places we are taking. So k equals to 1 upon 6 into k1 plus twice k2 plus twice k3 plus k4. सभी की वैल्यू अपन यहाँ पुट अप करेंगे तो मुझे k की वैल्यू फाइनली क्या मिलेगी, दैट इज 0.1169। ओके, अब k की वैल्यू मिल चुकी तो मुझे क्या निकालना है, y की वैल्यू निकालनी है at x equals to 0.1 that is y1 and this equals to y naught plus k. Y naught की वैल्यू यहाँ पे क्या है, 1 है, और k की वैल्यू हमने जस्ट अभी निकाला that is 0.1169। Add both you will get y1 equals to 1.1169। Okay, in the same way हम क्या करेंगे, y की वैल्यू निकालेंगे एट x equal to 0.2। तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट आपको दिखा दे रहा हूँ कि आपकी जो फाइनल वैल्यू आएगी y2 को कितनी आएगी, y2 that is y at x equal to 0.2 equals to how much, 1.2774। Okay, उसी तरीके से हम क्या करेंगे, y की वैल्यू निकालेंगे that is at x equals to 0.3, तो आपको देखो क्या मिलेगा, y three that is y at x equal zero point three equals to आपको फाइनली जो मिलेगा value that is one point five zero four one. Okay, तो हमारे पास फाइनली बताओ क्या क्या है अपने पास, h equal zero point one है, फंक्शन है that is x y plus y square, और हमारे पास ये सारे वैल्यूज हैं दैट इज एक्स नॉट की वैल्यू क्या जीरो है, एक्स वन की वैल्यू क्या है जीरो पॉइंट वन है, एक्स टू की वैल्यू कितनी है जीरो पॉइंट टू है, एक्स थ्री की वैल्यू कितनी है जीरो पॉइंट थ्री है। उसी तरीके से वाई नॉट की वैल्यू क्या है वन है, इस वैल्यू पे वाई वन की वैल्यू क्या है that is one point one one six nine, X two पे वाई टू की वैल्यू कितनी है that is one point two seven seven four है, एक्स थ्री पे वाई थ्री की वैल्यू कितनी है वन पॉइंट फाइव जीरो फोर one है। अब F zero, F one, F two, F three अपन निकाल सकते हैं that is function. Okay, function पे एक्स नॉट और वाई नॉट की वैल्यू पुट अप करेंगे तो मुझे क्या मिलेगा एफ नॉट मिलेगा दैट इज वन। अगेन फंक्शन पे एक्स वन वाई वन की वैल्यू अपन जब पुट करेंगे यहाँ पे तो आपको क्या मिलेगा एफ वन मिलेगा that is one point three five nine one. उसी तरीके से एक्स टू वाई टू की वैल्यू अपन जब फंक्शन पुट अप करेंगे तो आपको क्या मिलेगा एफ टू मिलेगा that is one point double eight six nine. उसी तरीके से एक्स थ्री एक्स फोर की एक्स थ्री वाई थ्री की वैल्यू जब अपन यहाँ पुट अप करेंगे तो आपको एफ थ्री की वैल्यू कितनी मिलेगी that is two point seven one three two. Okay, हमारे पास एफ नॉट से लेके एफ थ्री तक की वैल्यू आ चुकी है। अब हम क्या करेंगे मिलनेस प्रेडिक्टर मेथड को अपन यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो by Milne's predictor method y four equals to y naught plus four h upon three into two f one minus f two plus two f three. Okay, देखो सारे के सारे वैल्यूज आपको यहाँ पे दिख जाएंगी। ओके, वाई नॉट की वैल्यू यहाँ पे है वन, एच की वैल्यू है दैट इज जीरो पॉइंट वन। उसी तरीके से F one, F two, F three की वैल्यू भी यहाँ पे आपको दिख जाएंगी। ओके, सभी को आप यहाँ पे रखिए और वाई फोर की वैल्यू निकालिए that is one point eight three four four. Okay, अब यहाँ पे एक्स फोर की वैल्यू जीरो पॉइंट फोर पे वाई फोर की वैल्यू मिल गई है that is one point eight three four four by Milne's predictor method. तो हम क्या कर सकते हैं वाई फोर की वैल्यू निकाल सकते हैं that is f of x four comma y four. मतलब यह है कि फंक्शन, फंक्शन पे एक्स फोर और वाई फोर की वैल्यू अपन जब पुट अप करेंगे तो आपको फंक्शन एफ फोर की वैल्यू क्या मिलेगी that is four point zero nine double eight. Okay, उसके बाद हम क्या करेंगे मिलनेस करेक्टर मेथड को अपन यहाँ पे अप्लाई करेंगे। इसका फॉर्मूला क्या होता है y four equals to y two plus h upon three f two plus four f three plus f four. Okay, again आप देखोगे तो यहाँ पे आपके पास सारे के सारे वैल्यूज हैं। ओके, वाई टू है, एफ टू है, एफ थ्री है, एफ फोर है। एफ फोर की वैल्यू अपन ये वाला वैल्यू पुट अप करेंगे तो आपको जो वाई फोर की वैल्यू मिली that is one point eight three eight seven. Okay, अब यहाँ पे हमने मिलनेस करेक्टर मेथड को अप्लाई करते हुए वाई फोर की वैल्यू निकाल लिया है, लेकिन हम क्या करेंगे एक और बार वाई फोर की वैल्यू निकालेंगे यूजिंग दिस सेम मेथड और चेक करेंगे कि वाई फोर की दोनों values up to four decimal places same आ रहा है या नहीं। अगर नहीं आ रहा है तो हमको फिर से अप्लाई करना पड़ेगा Milne's corrector method. Okay, yes, तो इसलिए हम क्या करेंगे एफ फोर की वैल्यू अगेन पुट अप कर लेंगे। So again by Milne's corrector method We have y4 equals to y2 plus h upon 3, f2 plus 4 f3 plus f4। बस अगर आप इससे इसको कंपेयर करेंगे तो सभी की वैल्यू सेम रहेंगी सिवाय इस f4 की, बिकॉज यहाँ पे f4 निकालते वक्त हमने इस f4 को यूज किया था, बट यहाँ पे f4 में हम इस वाले f4 की वैल्यू को यूज करेंगे। ओके, बाकी y2, f2, f3 की वैल्यूज एज इट इज रहेंगी। तो यहाँ पे आपको जो y4 की वैल्यू मिलेगी दैट इज 1.8393। आप दोनों को आपस में मैच करके देख सकते हो कि डेसिमल के बाद जो चार प्लेसेस हैं वो आपस में मैच नहीं कर रहा है। इसका मतलब क्या है, मुझे फिर से मिलनेस करेक्टर मेथड को अप्लाई करना है। So again, yes, again by Milne's corrector method we need to find y4। लेकिन y4 में अगेन f4 आएगा तो मुझे करना क्या है, इस y4 की वैल्यू पे f4 की वैल्यू निकालनी है। तो f4 की वैल्यू क्या होगी, दैट इज 4.1186। अब इस f4 में इस वैल्यू को अपन जब यहाँ पुट अप करेंगे आपको y4 की वैल्यू मिलेगी दैट इज 1.8393। अब देखो दोनों की वैल्यू क्या आपस में मैच कर रही है up to 4 decimal places, so we can say that is hence y4 which is y at x equal to 0.4 equals to how much, 1.8393। तो ये जो है अपना क्या है, कंप्लीट सॉल्यूशन है। Okay, thank you, thank you so much.